आज तक हम पिछले जन्म की याद आने की बात को लेकर कई लोगों से जुड़े किस्सों के बारे में सुनते और देखते आ रहे हैं, लेकिन आप शायद इस बात से वाकिफ ना हो कि महात्मा गांधी के जीवन काल में भी एक ऐसी घटना घटी थी जिससे वो आश्चर्यचकित रह गए थे। ShantiDevi नाम की एक महिला ने अपने पिछले जन्म की बातें बताई तो हर कोई दंग रह गया। महात्मा गांधी जी को भी उनकी सत्यता के लिए जांच समिति बनानी पड़ी। 1936 में इससे संबंधित एक रिपोर्ट पब्लिश भी हुई थी। ShantiDevi की पुनर्जन्म की कहानी में फोर इयर्स की एक लड़की जिसका नाम ShantiDevi था, वो अपने माता-पिता को अपने पिछले जन्म की सच्चाई बताने लगती है। उसने ये भी बताया कि उसके पति एकदम फेयर थे, उनके फेस पर एक मस्सा भी था और वो चश्मा पहनते हैं। पिछले जन्म में वो मथुरा में रहा करती थी और उसको एक बेटा भी था। अपनी माँ को ShantiDevi ने ये भी बताया कि उनका पहला बच्चा मृत पैदा हुआ था। यह सब ShantiDevi फोर इयर्स की थी तभी उन्हें ये पुरानी जन्म की याद आ गई थी। इस जन्म में वो दिल्ली में रहती थी, लेकिन उनका कहना था कि वो पहले जन्म में मथुरा में रहती थी। वो ये भी बोलती है कि उनका पति उनका इंतज़ार कर रहा है, इसलिए वो अब माता-पिता से मथुरा ले जाने की जिद किया करती थी। लेकिन ShantiDevi अपने पति का नाम कभी नहीं लेती थी। सिर्फ फोर इयर्स की एज में ShantiDevi ने अपने गांव मथुरा के बारे में काफ़ी कुछ बताया। जब उसके माता-पिता ने उन्हें स्कूल भेजा तो स्कूल में भी सबको बताती थी कि उसकी शादी हो चुकी है और बच्चे के जन्म देने के एंड टेन डेज में ही उनकी डेथ हुई थी और ये सब वो मथुरा की लैंग्वेज में ही बात करती थी। एक बार उनके दूर के रिलेटिव बाबू बिचेन चंद्र ने लालच देकर पूछा कि अगर वो अपने पति का नाम बताती है तो वो उसको उसके पति के पास ले जाएंगे। इस लालच से ShantiDevi ने उनके पति का नाम केदारनाथ चौबे है बता दिया। तब उन्होंने केदारनाथ जी को पत्र लिखकर ShantiDevi के बारे में सारी बात बताया। केदारनाथ जी ने भी पत्र के जवाब में बताया कि वो सच बोल रही है। तब केदारनाथ जी ने अपने चचेरे भाई पंडित कांजीवन, जो दिल्ली में रहते थे, उनसे उनसे मिलने आए और पंडित कांजीवन को ShantiDevi से मिलने के लिए भेजा। तो ShantiDevi ने उन्हें तुरंत ही पहचान लिया और बताया कि ये केदारनाथ जी के चचेरे भाई है। ये सब होने के बाद केदारनाथ अपनी पत्नी और पुत्र के साथ ShantiDevi से मिलने पहुँचे।
ShantiDevi ने उन सबको पहचान लिया, लेकिन ShantiDevi को यह देखकर काफ़ी दुख हुआ कि उनके पति केदारनाथ जी ने उनकी मृत्यु के बाद दूसरी शादी कर ली है। और ShantiDevi ने केदारनाथ से पूछा कि आपने लुगदी देवी से वादा किया था कि आप दूसरी शादी नहीं करेंगे, जिसका केदारनाथ जी कोई जवाब नहीं दे सके। ये सभी बातें महात्मा गांधी तक पहुंची तो उन्होंने इस बात की सत्यता की जांच करने के लिए 15 मेंबर्स की कमेटी बनाई जो ShantiDevi को लेकर मथुरा पहुंची। मथुरा पहुंचने के रास्ते से लेकर सारे रिश्तेदार, घर परिवार वाले सबको पहचान ली। घर का कुआं, केदारनाथ जी की दुकान कहाँ है, सब बताया और घर के कमरे में पैसे से भरा मटका भी निकाल कर दिखाया जो दबाकर रखा था। ShantiDevi की ये सारी बातें सुनने और देखने के बाद जांच कमेटी इस निष्कर्ष पर पहुंची कि ShantiDevi ही लुगदी देवी है, जिन्होंने ShantiDevi के रूप में पुनर्जन्म लिया है। ShantiDevi आजीवन अविवाहित रही। उनका मन इस बात से काफ़ी व्यथित रहता था कि उनके पति केदारनाथ जी ने उनकी मृत्यु के बाद दूसरी शादी की। 18 जनवरी 1902 में लुगदी देवी का जन्म मथुरा में हुआ था। 1912 में केदारनाथ के साथ उनकी शादी मथुरा में हुई। 25 सितंबर 1925 में लुगदी देवी के दूसरे पुत्र के जन्म के बाद नाइन्थ डे उनकी मृत्यु हुई और 11 सितंबर 1926 यानी इलेवेंथ मंथ के बाद बहादुर माथुर के यहाँ दिल्ली में एक लड़की ने जन्म लिया, उसका नाम रखा गया ShantiDevi. चलो जल्द ही मिलते हैं नए वीडियो के साथ Global Encyclopedia में।